Hello friends, welcome to Flying Civic. आज बात करेंगे tinna rubber and infrastructure limited के स्टॉक के बारे में। क्यों इस स्टॉक के बारे में आज डिस्कस कर रहे हैं, इसका रीज़न है कि डॉली खन्ना ने इसे दिसंबर क्वार्टर का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न आया है उसमें ये सामने आया कि 1.67% की होल्डिंग डॉली खन्ना ने अपने पोर्टफोलियो में इस स्पेशलिटी केमिकल के स्टॉक को दी है। ये स्मॉल कैप कंपनी है जो 165 करोड़ की है। जैसे कि आपको पता है डॉली खन्ना एंड राजीव खन्ना ये हमेशा स्पेशलिटी केमिकल से रिलेटेड जो काफ़ी छोटे साइज़ के स्टॉक्स हैं उनको पिक करते हैं एंड उसके बाद उसमें जब काफ़ी अच्छे रिटर्न वो स्टॉक्स दे देते हैं तो वो एग्जिट करते हैं। उसी टाइप से इस स्टॉक को भी उन्होंने अभी बाई किया है। आप चार्ट के अंदर वॉल्यूम एक्टिविटी भी देख सकते हैं। फ्रॉम अगर लास्ट 1 ईयर के चार्ट को आप देखोगे तो ये वॉल्यूम एक्टिविटी आप देख सकते हैं कि लास्ट 4 मंथ से इसमें एक्यूमुलेशन चल रहा है। एंड शेयर का प्राइस लास्ट 1 ईयर में अगर बात करें तो 32 के प्राइस से 193 पे अभी ट्रेड कर रहा है। अराउंड 500% से भी ज़्यादा के रिटर्न इस स्टॉक ने बना के दिए हैं। तो ये स्टॉक जनरली काम क्या करता है, ये जो टायर के जो टुकड़े होते हैं, जो बचे हुए यूज्ड टायर होते हैं, उनसे अगेन जो टायर बनाने से रिलेटेड एंड जो भी ऑटो एंसिलरी जो आने वाली काम की चीज़ें हैं उनमें ये स्टॉक काम करता है। एंड ये अगर इसके क्लाइंट्स की बात करी जाए तो TVS है, सीएट है, JK tyre है, IOCL है, मैंगलोर रिफाइनरी एंड हुंडई, ये इनके की कस्टमर्स हैं। तो इनका बिजनेस काफ़ी अच्छा है। एंड जो राजीव खन्ना है वो IIT Chennai से केमिकल इंजीनियर पास आउट है, I think 1986 batch के। तो उनको केमिकल्स का काफ़ी अच्छा नॉलेज है। वो जो ये स्मॉल साइज़ की कंपनीज उठाते हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म फ्यूचर में करती है। But company is very very small, 165 crore, so you have to do your own analysis before buying this stock, और you can take advice from your financial advisor before adding in your portfolio. And company का फ्री कैश फ्लो भी लास्ट 1 ईयर के अंदर 15.5 करोड़ का आया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 15.9% के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के साथ ये कंपनी काम करती है। चार्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एंड अगर इसके क्वार्टर रिजल्ट्स की बात करी जाए तो क्वार्टर रिजल्ट में भी कंपनी जो है, जो इसकी सेल्स है वो काफ़ी अच्छी दिखती है। 16 करोड़ की सेल से बढ़ के 30 करोड़ हुई है, 30 से 37, 44, 49, then currently 54 crore की सेल लास्ट क्वार्टर के अंदर इस कंपनी ने जनरेट की है। वहीं 4.13 करोड़ का जो क्वार्टरली प्रॉफिट है वो भी कंपनी ने जनरेट किया है, जो कि काफ़ी पिछले 10 क्वार्टर में अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट एवर पे नज़र आता है। अगर ईयरली प्रॉफिट की बात करें तो ईयरली प्रॉफिट के अंदर भी कंपनी लास्ट ट्रेलिंग 12 मंथ की बात करें तो 10 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर प्रमोटर्स के पास 73% की होल्डिंग है। FII ने भी इस स्टॉक को ऐड किया है फ्रॉम सितंबर 2021 एंड दिसंबर में इसकी जो होल्डिंग है उसको इंक्रीज़ किया है।
DII की जो गवर्नमेंट है उनके पास ऑलरेडी 0.33% की होल्डिंग है जो कि कांस्टेंट है। पब्लिक के पास अगर आप इसे एक्सपेंड करोगे तो देखेंगे कि डॉली खन्ना ने जो रिसेंटली 1.67% की होल्डिंग मीन्स अराउंड 1.5 लाख स्टॉक इन्होंने बाई किए हैं। तो जो मार्केट पे अगर देखा जाए तो 73% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है एंड आप देख सकते हैं कि डॉली खन्ना का स्टेक इसमें 1.67% का दिखता है। अगर इसके चार्ट को देखा जाए तो ये स्टॉक लगातार लास्ट 1 ईयर से अप ट्रेंड में दिखाई देगा आपको। एंड इस स्टॉक ने यहाँ पे अराउंड सितंबर के अंदर जब अपने 50 डे के मूविंग एवरेज के पास सपोर्ट दिखाया था, वहीं पे ये एक्यूमुलेशन स्टार्ट हुआ है। एंड करंट लेवल पे भी अगर आप इसे बाय करते हैं तो कुछ समय के लिए ये स्टॉक में भी अपर सर्किट में रह सकता है एंड आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकता है। तो आप ये मोमेंटम प्ले कर सकते हैं, but again being a small company आपको अपना स्टेक जो अपनी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए। बस ये आज का वीडियो इसी अपडेट के लिए था कि क्योंकि जो भी बिग इन्वेस्टर्स किसी भी स्टॉक में अच्छी बाइंग करते हैं तो उसको हम ज़रूर कवर करते हैं, जिससे कि हम भी उस स्टॉक को आगे चल के एनालाइज कर पाएँ, उसके प्रॉफिट लॉस एंड उसके रेवेन्यू को ट्रैक कर पाएँ एंड आगे आने वाले टाइम में हमें भी अगर उस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना हो तो कर सकें। Thank you for watching this video and channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं।